मैं मिसिस खरे लाल बागस इंटर कॉलिज के यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ आज मैं क्लास 12 के लिए फिजिक सेरीज का 102 पार्ट लेकर उपस्थित हूँ आज मैं बताऊंगी वोस्ट बिट्विन टू पैलल करन कैरिंग वायर्स दो समानतर धारवाही तारों के बीच बल देखिए किसी तार में धारा प्रवाहीत होती है तो उसके चारों तरह चुमके छेत उत्पन हो जाता है इस चुमके छेत में कोई दूसरा धारवाही तार रख दें तो उस पर एक बल लगता है और ये बल की दिशा जो है फ्लैमिस लेप्ठेंडूर के नुसार होती है और अगर ये दोनों तारों में धारा समान दिशा में है तो इनके बीच आकर्शन का बल लगेगा अगर ये विप्री दिशा में धारा बहरी है तो इनके बीच प्रतिकर्शन का बल लगेगा अब आकर्शन प्रतिकर्शन का बल हम आपको दिशाक के नियम से समझाएंगे और बल का मान बताएंगे देखें ये दो धारवाही चालक हैं PQ और RS इसमें समान दिशा में धारा बहरी इसमें I1 धारा बहरी, इसमें I2 धारा बहरी है PQ में I1 धारा बहने के कारण इससे R दूरी पे दूसरा तार है इस पर चुम के छेत का मान ये हम निकाल चुके हैं अनत लंबाई के के तार में I धारा बहने कारण इससे R दूरी पर चुम के छेत रहा ठीक है, इसका मान हम निकाल चुके है, अब देखे, इस से आरदूरी पे क्या है, आरेस्तार है, इस पर चुम्प के छेट का मान ये हो गया, और दिशा क्या है, दाइने हाथ की हतेली के नियम, कि अंग्छा धारक दिशा में उंगलियास बिंदु की और हों, तो हतेली को धक् वो चुमके छेत की दिशा होगी यह नियम के अंसार यह चुमके छेत की दिशा कागज के पेंड के परपेंडिक्लर नीचे की तरफ होगी ठीक है यह क्रॉस बनाया है अब इस पर चुमके छेत की दिशा जो है वो नीचे की तरफ है अब इस चुम्ब के छेतर में चुम्ब के छेतर इसके कारण है और इस चुम्ब के छेतर में ये धारा वाही तार आरेस रखा है जिसमें धारा बह रही है I2 तो इस पर लगने वाला बल क्या हो गया इसे भेने वाली धारा I2 इस पर चुमके छेतर B1 और इसकी लंबाई L है तो इस पर और B और L के B जो है यह कमान जो है 90 डिग्री है क्योंकि B कमान देखे ये है और तार की लंबाई ये है 90 डिग्री तो I2, B1, L, S9, T, B1 कमान यहां से रख दीजे यह आया अब देखे F upon L बराब मे 0 upon 2 पाई I1, I2 upon R तीक है अब बल की दिशा देखे बल की दिशा क्या है फ्लैमिंग्स लेफ्ट हंडूल से निकालेंगे देखे यह आपकी बाएं हाँ से यह पहली फिंगर जी है B, यह दूसरी फिंगर I और यह उठा बल की दिशा देखे B, I और बल की दिशा देखे लेफ साइड में लग रही है यह क्या है? PQ की वो इसी तरह से यह धारवा ही चालक है, तार है इसके कारण इस पर चुमके छेत का मान क्या होगा मीजरो पॉन टू पाई I टू अपॉन आर हो जाएगा और अब क्या है देखे, चुमके छेत की दिशा उंगलियां उस बुंदू की ओर हो अंगुठा धाराग दिशा में दाहने हास से करेंगे तो तेली को धक्का देने की दिशा क्या है उपर की तरह तो देखे, ये बिंदू बनाया है बिंदू क्या है कागज के प्रेन के परपेंडिकल उपर की तरह इस ने बन चुमके छेत की दिशा उपर की तरह है और मिडिल फिंगर जो है वो धारक दिशा में हो, तो अंगुठा बल की दिशा को शो करेगा, ये देखे इधर की तरफ लगेगा, ठीक है, तो ये बल का मान भी यही आ जाएगा, ये आ जाएगा, तो दोनों पर ये बल, एक आंक लंबाई पे जो बल है, वो इस पर भी है तह ठीक है, इसी तरह से, अगर जो है धारक दिशा भी परीत है, देखिए, तो इसके करण हमें चुम के छेट की दिशा बताई थी, अब देखिए बल लगाना है, तो क्या होगा, बी आई एफ, बी की दिशा आपके नीचे की तरह, है, आई जो है वो, इधर की तरह, और बल ज इसी तरह से, इस में जो है धारा बह रही है, आई टू धारा बहने कारण से आज दुरी पर चुम के छेत्र, तो धारा कैसे बह रही है, यूँ बह रही है, धारा के दिशा अंग उठे की दिशा, अंग उठे की दिशा और उगलियाँ बिंदु की ओर हो गई, तो हतेली को धक्का देनी की दिशा जो है वो इस पर भी चुमके छेत का मानी होगा बल जो है ये ऐसे लगेगा आप अपलाई करेंगे ठीक है अब देखें ये आ गया मतलब दोनों के अच्छा है धारा एक दिशा में या विपरी दिशा है बल का मानी होगा लेकिन बल की दिशा इसमें क्या होगी दोनों एक दूसरे की ओर होंगी एक दूसरे से दूर होंगी या कर्शन का बल इसमें प्रतिकर्शन का बल अब देखिए इसमें आई वन अब बराबर आई टू बराबर आई ले ले तो और तो f upon l बरावर measure upon 2 pi i square upon r i1 बरावर i2 बरावर i लिया i बरावर 1 ampere r बरावर 1 meter तो f upon l बरावर 2 into the power minus 7 newton प्रति मीटर measure upon 2 pi का मान 2 into the power minus 7 यह newton upon meter तो एक ampere की फरिवाशा दीगी एक ampere बैदुधारा वो है जो निर्वात अथवा वायू में एक मीटर की दूरी पर इस्थित दोरी जुरेखिये लंबे समांता तारों में प्रवाहित होने पर प्रति मीटर लंबाई पर 2 into 20 power minus 7 newton का बल उत्पन करता है ठीक है आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स पार्ट में